इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Indupriya D-Activ Capsule यह मधुमेह के प्रबंधन और नियंत्रण के लिए करेला, गुरमार, नीम, आमलकी और अन्य आवश्यक जड़ी बूटियों के साथ तैयार किया गया आहार पूरक है। ये प्राकृतिक तत्व शरीर में बढ़े हुए रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। ये शर्करा के चयापचय को संतुलित करने में मदद करता है और इंसुलिन उत्पादन को बढ़ाने के लिए बीटा सेल को उत्तेजित करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह एक आहार पूरक है जो मधुमेह को प्रबंधित और नियंत्रित कर सकता है। दो, ये प्राकृतिक तत्व शरीर में बढ़े हुए रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखने में मदद करते हैं। तीन, ये शर्करा के चयापचय को संतुलित करने में मदद करता है और इंसुलिन उत्पादन को बढ़ाने के लिए बीटा सेल को उत्तेजित करता है। चार, नीम में जीवाणुरोधी गुण होते हैं और यह रक्त शोधक के रूप में काम करता है। पाँच, करेला टाइप आई और टाइप दो मधुमेह दोनों में रक्त शर्करा के स्तर को कम करता है। छह, गुरमार में जिम्नेमिक एसिड होता है जो हमारी जीभ पर शुगर रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर सकता है और शुगर क्रेविंग को मैनेज कर सकता है। सात, ये रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने और शरीर के भीतर इंसुलिन उत्पादन को बढ़ाने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।